सो ही गाइस, मेरे पास है मोटोरोला की तरफ से आने वाला Motorola g31 और गाइस इसमें नया software update आ चुका है। कोई भी smartphone हो guys, software update related information सिर्फ मेरे चैनल में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस। डिटेल में मैं आपको बताने वाला इस Motorola g31 में, moto g31 में software update आया है, कौन सा software update है और साथ में क्या क्या features हम लोगों को देखने को मिलेंगे। और ये बहुत अच्छी बात है गाइस कि हम लोगों को मोटोरोला जैसे ब्रांड में, जो कि काफ़ी अच्छा ब्रांड है, अभी ये software update में भी बहुत ज़्यादा ध्यान देने लगा है। पहले इसके update बहुत कम आते थे, लेकिन जब से गाइस मोटोरोला लगातार smartphone लॉन्च कर रहा है और software update सारा कुछ में ध्यान दे रहा है गाइस, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ मोटोरोला के लिए। बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है कि बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहा है मोटोरोला। अब आप लोगों को कैसा लग रहा है गाइस कि मोटोरोला आप लोगों को टाइम टू टाइम update देते जा रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है गाइस। यहाँ पे गाइस moto g31 में नया software update आ चुका है। अब फोन की स्क्रीन में चलते हैं गाइस और मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या features हम लोगों को software update में देखने को मिलेंगे। इस यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है मोटोरोला की तरफ से आने वाला Motorola g31 smartphone और इसमें गाइस हम लोगों को नया software update आ चुका है। अगर आप सेटिंग में जाएंगे, अगर आपको नहीं चेक करना आता तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन तो आ गया होगा, और वैसे भी गाइस अगर नहीं आया होगा तो आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, आपके फ़ोन के सेटिंग में आपको जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद गाइस सिंपली आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन या फिर system अपडेट्स में जाना है। System update में जाने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को चेक फॉर update में क्लिक करना है। चेक फॉर जैसे update, update में क्लिक करोगे तो यहाँ पे शो कर देगा कि यहाँ पे software update आया हुआ है। तो यहाँ पे गाइस बेसिकली ये जो software update है ये कौन सा update है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे गाइस आपको न्यू वर्जन देखने को मिलेगा, वर्जन जो है वो चेंज हो जाएगा। साइज़ गाइस यहाँ पे सिर्फ 36 एम बी का है, तो इसका मतलब गाइस यहाँ पे ये कोई नया एंड्रॉयड वर्जन नहीं हम लोगों को देखने को मिल रहा है, ये कोई बड़ा software update नहीं है। यहाँ पे गाइस हम लोगों को अप्रैल का एक सिक्योरिटी पैच update दिया गया है। लेकिन ये भी गाइस बहुत अच्छी बात है कि टाइम टू टाइम पे हम लोगों को सिक्योरिटी update देखने को मिल रहा है, क्योंकि अभी के टाइम में ना सिक्योरिटी update मिलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ गाइस, उसके लिए एक वीडियो मैंने बनाया था कुछ दिन पहले, वो आई बटन में अटैच कर रहा हूँ, उसको जाके देख लो। वहाँ पे गाइस आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि अभी smartphone बहुत ज़्यादा हैक हो रहे हैं, तो इस कंडीशन में सिक्योरिटी पैच update जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे गाइस क्या-क्या हम लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि फ़ोन की जो स्टेबिलिटी है वो इम्प्रूव हो जाएगी, include changes that fix bugs and improve the stability of your device. तो ये भी अच्छी बात है गाइस, हमारी जो फ़ोन की स्टेबिलिटी है वो अच्छी हो जाएगी। साथ में कुछ बग्स वगैरह पहले से हैं तो वो फिक्स हो जाएगी। अगर किसी को g31 में कोई प्रॉब्लम वगैरह फेस हो रहा था तो update के बाद गाइस सारा कुछ फिक्स हो जाएगा।
तो यहाँ पे गाइस जल्दी से उसको update कर लेते हैं और update करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि हम लोगों को इसमें क्या क्या देखने को मिलेगा। गाइस update करके मैं आपसे मिलता हूँ। फाइनली गाइस मैंने जो है software update कर लिया है और मैं आपको बता दूं यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी यहाँ पे कोई भी कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। और ये चीज़ आप लोगों को पहले भी पता था क्योंकि ये सिर्फ 36 MB का software update है। अदर smartphone ब्रांड या फिर ये पहले भी update दे चुका है दो सौ ढाई सौ एम बी का, तो भी कुछ हम लोगों को चेंजेस नहीं देखने को मिला। तो 36 MB में और क्या ही हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। हाँ लेकिन गाइस यहाँ पे बग्स वगैरह फिक्स हुए हैं, फ़ोन काफ़ी स्मूथ लगेगा आपको चलाने में, यूज टू हो जाओगे आप, आपको नया नया थोड़ा सा फील आएगा। बग्स वगैरह फिक्स हुए हैं, स्टेबल हुआ है डिवाइस। अगर बग था किसी के फ़ोन में या फिर थोड़ा सा लैग वगैरह करता तो वो थोड़ा बहुत और ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। तो रही बात गाइस इस software update को करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, तो मैं रिकमेंड करता हूँ गाइस इस, इस software update में कोई भी इशू नहीं मुझे लगा अभी तक। आप update डेफिनेटली कर सकते हो क्योंकि सिर्फ 36 MB का update है, सिर्फ बग्स वगैरह फिक्स किया गया है और ये एक बेसिकली सिक्योरिटी पैच update है जो कि करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि अभी smartphone हैकिंग वगैरह की प्रॉब्लम चल रही है और मोटोरोला के डिवाइस में ही हुआ है पिछले कुछ दिनों पहले। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको सिक्योरिटी पैच update कर लेना चाहिए। अगर आपके फ़ोन में कोई गड़बड़ है तो वो फ़िलहाल ठीक हो जाएगा। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना and thanks for watching guys.